जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Pankaj Foji Study Group पे। आज हम बात करने वाले हैं, आपको पता होगा आज करने वाले हैं हम ssc gd में। जी हाँ, दो तरह के प्राणी इसमें पाए जाते हैं। एक तो वो जो यूट्यूब पर खेल रहे हैं, एक वो जो एग्जाम हॉल में जाकर खेल रहे हैं। एक वो हैं जो यूट्यूब पर अपना दे रहे हैं, आपको गाइड कर रहे हैं, बहुत से गाइड भी कर रहे हैं, बहुत से आपको गाइड नहीं कर रहे हैं, आपको डरा रहे हैं। और एक है वो जो रियल हीरो हैं, जो जाके आपको बता रहे हैं, आपको एग्जाम हॉल में जाते हैं और वहाँ से आते हैं बाहर और आपके मुंह के आगे माइक रख देते हैं और आपसे पूछते हैं कि भाई एग्जाम हॉल में क्या हुआ। तो दो तरह की प्राणी मैंने बता दी है और इस वीडियो में हम यही सब कुछ जानने वाले हैं। दो तरह में होने वाली है। पहले हम बात करने वाले हैं कि क्या आपका safe score क्या होगा, जोन वाइज, आपकी राज्य वाइज, या किस तरह से आपकी cut off रहने वाली है, क्या आपको तैयारी करनी चाहिए physical की, नेक्स्ट स्टेज की क्या तैयारी करनी चाहिए। दूसरी हम बात करेंगे कि physical या दूसरी तरह के जो इवेंट्स हैं ssc gd जो कंडक्ट कराती है, कितना टाइम लग जाएगा उसमें। तो ssc gd के बारे में ओवरऑल मैं आपको डिटेल से इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो चिंता करने की बात नहीं है, डिटेल से हम बात करने वाले हैं। safe score के बारे में जानेंगे, आपका safe score कितना है और कितना टाइम आपको physical के लिए मिलने वाला है और भर्ती कितने टाइम में कंप्लीट हो जाएगी। तो चैनल पर पहली बार आए तो दोस्तों चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ऐसे ही हम वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों दो तरह के प्राणी जब मैंने स्टार्टिंग में बताया था तो आपको मैंने मैं बताऊं कि जैसे ही एग्जाम होता है और एग्जाम से जब बच्चे निकल के आते हैं और उनके आगे माइक लगा देते हैं कि भाई आप अपना स्कोर बताइए, या पेपर किस तरह का आ रहा है, हाई आ रहा है, लो आ रहा है, किस तरह का पेपर आ रहा है। वो फ़ायदेमंद भी है एक तरह से कि जब बच्चा एग्जाम हॉल में जाता है तो उससे एक आइडिया लग जाता है कि पेपर में किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, या जो पीछे आने वाले बच्चे हैं उस तरह की प्रिपरेशन कर लेते हैं। मेरा यूपीएसआई का एग्जाम था तो मैंने भी काफ़ी वीडियो इस तरह की देखी थी, उससे हेल्प हो जाती है, कहीं ना कहीं वो हेल्पफुल है। लेकिन जब हम बात करते हैं कि भाई आपने कितना किया, आपके कितने स्कोर आएंगे और उस तरह से आपको merit बनाना, ssc gd की प्रीवियस ईयर की हिस्ट्री हम देखें तो 80 से 85 भी क्रॉस किया, 80 एंड अबव रही है merit, नो डाउट, लेकिन इस बार उस तरह की नहीं रहने वाली। जब आप किसी भी के आगे माइक लगा देंगे और उससे पूछेंगे कि भाई कितने आपने किए, तो मैं तो बता दूंगा मैंने 100 में से 100 किया है, मैं 500 किए हैं, 600 किए हैं। लेकिन जब रियलिटी जब आती है, क्योंकि हमने भी एग्जाम दिए, एग्जाम करके क्वालिफाई करके हम यहाँ तक पहुँचे और हमने ज्वाइनिंग ली है, तो जब हमसे घर वाले ही पूछते थे, क्योंकि उस टाइम पे इतना साधन नहीं था इन सब चीज़ों का, तो घर वाले भी पूछते थे, तो हमें लगता था कि यार हमने 100 में से 70 क्वेश्चन सही किए, सत्तर, सत्तर, सत्तर क्वेश्चन हमारे सही जाएंगे, मतलब हमारे 70 नंबर आ जाएंगे। लेकिन जब फाइनल रिजल्ट आता था या उसकी आंसर की आती थी तो देखते थे कि 10-15 नंबर तो हमारे ऐसे ही डाउन हो जाते थे, तो लमसम 50, 55 या 60 के आसपास हमारे आंसर बनते थे। ये मैं अपनी नहीं, जनरली जितने भी बच्चे एग्जाम देते थे वो मेरी बात से कहीं ना कहीं सहमत होंगे। तो ये दो तरह के फैक्टर उत्पन्न करता है कि एक तो करता है जो बच्चे पीछे रह रहे हैं और उनके नेक्स्ट स्टेज आने वाला है, मान लीजिए कि टाइपिंग की है या physical ही है, तो वो डिमोटिवेट हो जाते हैं कि यार merit तो ये बंदा तो इतने बता रहा है, हमने तो 30 नंबर किए, इसने 40 नंबर कर लिए, तो हमारा नंबर कहाँ जाएगा यार, वैकेंसी भी ज़्यादा नहीं है, और 25,000 की लमसम वैकेंसी है, तो उस तरह से डिमोटिवेट हो जाते हैं। लेकिन जब आप रियलिटी में जाएंगे और उस तरह की merit का सामना करेंगे ना, तो जहाँ पर merit चल रही है सत्तर पचहत्तर अस्सी, merit साठ पैंसठ से ऊपर नहीं जाएगी आपकी। मैं बात कर रहा हूँ जिन बच्चों की उनकी थिंकिंग देखकर, उनके बात करने का तरीका देखकर, क्योंकि जब एग्जाम हॉल में से निकलते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि यार मैंने तो सही किए हैं, अगर सही नहीं किया तो मैं करता ही क्यों उनको। तो मेरी बात समझ रहे हैं कि तो अगर आपके नंबर साठ पैंसठ या सत्तर के आसपास जा रहे हैं तो आप अपने physical की तैयारी, नेक्स्ट स्टेज की तैयारी कर सकते हैं अगर आपके नंबर कम हैं तो। अगर आपको लगता है कि यार मेरे तो हाई merit की जा रही है और हम मैं तो अच्छा करके आया हूँ, मेरे को डरने वाली बात नहीं है, तो वेल एंड गुड है आपके लिए, तो अच्छी अपॉर्चुनिटी बनने वाली है कि आपका एग्जाम अच्छा हुआ है। और एग्जाम अधिकतर बच्चों का अच्छा ही होता है। हम एग्जाम देते थे तो अच्छा ही होता था, लेकिन पता नहीं कि उस टाइम पे सिलेक्शन सिलेक्शन नहीं होता था। और जो तीस मार्क आए ना, जो बताते हैं मेरे सौ में से किए हैं, उनका अधिकतर सिलेक्शन कम ही होता है, क्योंकि वो अपने आप को जज नहीं कर पाते कि हमने कितने में से कितने किए हैं। और मैंने बहुत सारी वीडियो ऐसी देखी हैं जो आप अपने आप को सिलेक्टेड बता रहे हैं कि मैंने सौ में से सौ क्वेश्चन कर दिए हैं। तो merit की बात मैं करूं तो अगर आपके साठ पैंसठ सत्तर नंबर बनते हैं तो आप डेफिनेटली अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिएगा। merit, merit बनने के अलग अलग क्राइटेरिया होती हैं, आपकी राज्य वाइज बनेगी, डिस्ट्रिक्ट वाइज बनेगी, और तीन तरह के डिस्ट्रिक्ट होते हैं, जनरल, बॉर्डर और आपका जो मैं पहले ही नक्सल बता चुका हूँ। तो merit की बात मैंने बता दी है आपको। अगर आपके जो नंबर हैं साठ पैंसठ पे या आपके सत्तर के आसपास बनते हैं तो physical की तैयारी करते रहिएगा। नो डाउट डरने की बिल्कुल भी टेंशन नहीं है। निगेटिव मार्किंग थी, पेपर इतना ईजी नहीं आ रहा था और लेवल हाई होता चला गया था लास्ट तक। जो बच्चे तैयारी करते हैं उनके लिए तो पेपर हाई या लो की बात ही नहीं है। चलिए इसकी बात हमने बात कर ली कि आपको physical की तैयारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। अब हम दूसरे तब तबके पे चलते हैं कि भाई आपके जो physical हैं कितने टाइम में होने वाले हैं, कितना टाइम अभी आपको मिलने वाला है, या ये भर्ती कितने टाइम में कंप्लीट हो जाएगी और क्या नई भर्ती भी इसमें आने वाली है, बात करने वाले हैं। तो मैं बताऊं आपको कि कभी भी अगर प्रीवियस ईयर की हिस्ट्री देखें तो लास्ट ईयर में क्या था कि दो हज़ार अट्ठारह की वैकेंसी थी और कितने टाइम में कंप्लीट हुई है, कंप्लीट हुई है आपकी दो हज़ार इक्कीस में उनके ज्वाइनिंग स्टार्ट हुए हैं। अभी कितना टाइम हुआ है तो इस टाइम को हम मैनेज करते चले और पीछे कोरोना का काल भी आ गया था तो वो भी लमसम निकाल दिया जाए तो आपकी जो मैं ये कंप्लीट होने के चांसेस हैं वो डेढ़ से दो साल में कंप्लीट हो जाएगी। कब आई थी और कब तक खिंच गई वो आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। तो आपके पास टाइम नहीं है पिछले साल से अगर नहीं कंपेयर कर सकते क्योंकि वो कोरोना काल था, बहुत भयावह स्थिति उस टाइम पे थी। अभी भी जो अभी की जो सिनेरियो वो ठीक है। हम दुआ करते हैं कि आगे कुछ ऐसा आपके साथ या परिवार के साथ मिस हैपनिंग ना हो। तो ये एक डेढ़ साल या दो साल में कंप्लीट हो जाएगी भर्ती, क्योंकि अभी स्टेजेस काफ़ी बचे हैं। अभी इसका आपका physical बचा है, आपका मेडिकल होना बचा है, डॉक्यूमेंटेशन बचा है, या दूसरे तरह के कैरेक्टर वेरिफिकेशन, या आपके जो ज्वाइनिंग ऑर्डर इशू होने हैं, आपका वेरिफिकेशन होना है, डोजर कंप्लीट होने हैं, चीज़ें अभी काफ़ी स्टेजेस बची हैं। कुछ चीज़ें आपको पता है, कुछ चीज़ें बैकडोर में जो डिपार्टमेंट अपनी करता रहता है वो आपको नहीं पता होगा तो उसमें भी टाइम लगता है। तो कुल मिला के आपका डेढ़ से दो साल आपका कंप्लीट भर्ती हो जाएगी, पेपर आपका हो जाएगा, उसके बाद आपका ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, एक डेढ़ महीने, क्योंकि आपका physical स्टार्ट होना है तो आपको मान के चलिए एक डेढ़ महीने का टाइम मिलेगा। अभी जैसे फिजी आपके रिटन एग्जाम कंप्लीट हो जाता है, दस बीस दिन के अंदर आपकी आंसर किया जाएगी, उसके बाद आपका एकदम पंद्रह बीस दिन या एक महीने बाद आपका physical स्टार्ट हो जाएगा। physical में जैसे ही होता है उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन, मेडिकल, रीमेडिकल आपकी ज्वाइनिंग स्टार्ट हो जाएंगे। physical बिल्कुल हार्ड नहीं आता है, अगर आप तैयारी करते हैं थोड़ा सा भी तो आप इसको क्वालिफाई कर जाएंगे। और मैं बता दूं इसकी जो मेडिकल है या इसके जो physical हैं, जितनी भी physical एक्टिविटी होने वाली है वो एक पैरामिलिट्री फोर्स के द्वारा होगी, क्योंकि पैरामेडिकल ही फोर्स इसको कंडक्ट कराएगी। ssc तो ऐसा है नहीं कि अपने बंदे भेजेगी, तो physical जो कराएगी वो ssb करा सकती है, सीआरपी करा सकती है, सीआरपी करा सकती है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ऐड ऑन हो सकती हैं, जो वैकेंसी है इसकी, इसमें ऐड ऑन हो सकती हैं। ssc gd की वैकेंसी जो है, सीआरपी अगर इसमें अपनी थोड़ी बहुत वैकेंसी डाल देती है तो वो भी इसके लिए एलिजिबल हो जाती है इसके physical कंडक्ट कराने के लिए। अगर आगे बात करें हम तो physical जैसे सीआरपी, bsf या आईटीबीपी जो भी कराना होगा वो करा देगी, नोडल ऑफिसर बन जाएंगे और उसको कंडक्ट कराएगी। अगर इसके आगे बात करें तो उसके बाद मेडिकल होगा। मेडिकल हार्ड होता है भाई, मैं पहले क्लियर कर दूं, मेडिकल हार्ड होगा, आपके कान, आंख, नाक जो भी है सब कुछ चेक किया जाएगा अच्छे से। आर्मी से कम होता है लेकिन मिनिस्ट्रल से करें तो उससे ज़्यादा होता है। तो जो भी परेशानी है, अभी टाइमिंग है, उसको भी सही करा लीजिएगा, आप डेफिनेटली इस जॉब को पार पार कर लेंगे। जितनी भी कठिनाई है आप उसको पा लेंगे। नौकरी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, फैसिलिटी सारी मिलने वाली है आपको, या आपकी फैमिली वाली जो बैकग्राउंड में है उनको भी इसके थ्रू अच्छी वैकेंसी है, आप अगर पास कर लेते हैं तो वो भी सुखी हो जाएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं वो भी आपसे उम्मीद लगाए बैठे हैं। तो आज की वीडियो में यही सब कुछ था। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और हाँ, अभी क्या है आपको मैं बताने वाला हूँ, जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें मैं बता दूंगा कि आपको किस तरह से एक फैमिली क्वार्टर, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होंगे कि यार और फैमिली क्वार्टर के बारे में जानने वाले होंगे, तो उनके बारे में मैं वीडियो बनाने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपना, अगर माँ बाप पीछे हैं तो उनको किस तरह से आप सेटल कर सकते हैं, फैमिली एकोमोडेशन ले सकते हैं, जो सरकारी क्वार्टर होते हैं उसको किस तरह से अलॉट कर सकते हैं कि आपकी फैमिली पीछे है तो वो किस तरह से सेटल हो सकती है आपके, तो वो सब कुछ भी जानेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।